Hello and welcome back guys to engineers ka Adda. आज का हमारा टॉप भी, टॉपिक भी बहुत जाना माना टॉपिक है जिसका नाम है discrete cosine transform. ये टर्म्स आप लोग के लिए कोई नई टर्म तो नहीं है, लेकिन मुझे शायद ही लगता होगा कि आप लोग को इसका एग्जैक्ट मतलब पता होगा। तो आज मैं आप लोग को बहुत ही शानदार तरीके से और बहुत ही एग्जाम्पल के साथ, बहुत ही अच्छे एग्जाम्पल के साथ मैं आप लोग को ये एक्सप्लेन करने वाला हूँ। तो बने रहिए वीडियो में, और मैं आप लोग को एंड में इसके लिए एक अनोखा पॉइंट भी दूंगा जो आप एग्जाम में लिखेंगे तो आपको एक्स्ट्रा मार्क्स लाने में मदद भी करेंगी। मुझे नहीं लगता कि वो पॉइंट आप लोगों को कहीं पता चला होगा, अभी तक मिला होगा। तो शुरू करते हैं, चलिए। टॉपिक है discrete cosine transform. क्या है पहला पॉइंट देखिए, it is similar to DFT। अगर आप लोग को DFT मतलब नहीं पता तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप पहले DFT समझिए, वरना आपको discrete cosine transform समझने में दिक्कत आएगी। और DFT समझने के लिए आपको पहले FT समझना पड़ेगा, मीन्स fourier transform समझना पड़ेगा। तो आप लोग पहले वो चेकआउट कर लीजिए, वरना आप लोग को समझ में नहीं आएगा। तो क्या है हमारा पहला point, it is similar to discrete fourier transform, it transforms a signal और image from spatial domain to frequency domain. Discrete cosine transform भी हम लोग को किस लिए काम आता है, ताकि हम लोग एक इमेज को स्पेशियल डोमेन से फ्रीक्वेंसी डोमेन में कन्वर्ट कर सकें। अब अगर आप लोग को स्पेशियल डोमेन और फ्रीक्वेंसी डोमेन टर्म का मतलब नहीं पता तो आप लोग को उसके लिए मुझे मेरे पहले दो वीडियो देखने पड़ेंगे, जिस, जिसका नाम था DFT और fourier transform. वहाँ मैंने बहुत ही अच्छे से स्पेशियल डोमेन और फ्रीक्वेंसी डोमेन दोनों को with example, real life example के साथ एक्सप्लेन किया है। तो इसीलिए मैंने कहा कि ये वीडियो देखना इंपॉर्टेंट है। तो अब ये पॉइंट तो आप लोग समझ गए कि एक इमेज को स्पेशियल डोमेन से फ्रीक्वेंसी डोमेन में कन्वर्ट करने के लिए हम लोग discrete cosine transform use करते हैं। ये इसका मेन डेफिनेशन है। नेक्स्ट जो पॉइंट है, it represent signal in form of cosine function. ये एक मेजर डिफरेंस है DFT से। discrete fourier transform में क्या होता था कि हम लोग एक सिग्नल को साइन एंड कोसाइन फंक्शन में रिप्रेजेंट करते थे, लेकिन यहाँ सिर्फ कोसाइन फंक्शन में रिप्रेजेंट कर रहे हैं। आप लोग अगर देख सकते हैं मैंने नीचे फॉर्मूला लिखा हुआ है, यहाँ देखिए कॉस का टर्म है, मीन्स कोसाइन फंक्शन, कहीं भी साइन नहीं है, इसीलिए ये हमेशा सिर्फ कोसाइन फंक्शन में रिप्रेजेंट होता है, इसीलिए इसका नाम है discrete cosine transform. तो ये पॉइंट भी आप लोग ऐड कर सकते हैं। यहाँ मैंने एक फॉर्मूला लिखा है for one D signal x of n of length n, capital N. तो ये फॉर्मूला आप लोग रट सकते हैं, रट लीजिएगा। अब आता है DCT types. Type 1 DCT, यही हम लोग को पढ़ना है। टाइप 1 DCT क्या कहता है, ये यूज़ होता है इमेज कंप्रेशन के लिए। किस टाइप का इमेज, JPEG image. तो हम लोग को तो इमेज कंप्रेशन ही पढ़ना है, यानी कि हम लोग को type 1 discrete cosine transform पे ध्यान देना है। टाइप 2 DCT किस लिए काम आता है, वीडियो कंप्रेशन के लिए। जहां वीडियो की बात आ जाएगी वहां टाइप 2 DCT लगेगा, इससे एनहेंस किया हुआ है, कंप्रेशन ज़्यादा होगा इसमें। और टाइप 3 DCT क्या आता है, डिकम्प्रेशन के लिए, मीन्स जो decompression of videos, means type 2 से हम लोग वीडियो को पहले कंप्रेस करते हैं और टाइप 3 से डिकम्प्रेस करते हैं।
नेक्स्ट जो हमारा पॉइंट है, ये पॉइंट है, इसको अच्छे से समझिएगा ये पॉइंट को, ये क्या कह रहा है, it represent images by focusing on lower frequency components. Lower frequency components, ये टर्म आप लोगों को सुना सुना लग रहा होगा, मैं अगर आप लोगों ने मेरी पहले की वीडियोस देखी हैं, लोअर फ्रीक्वेंसी कंपोनेंट, जिन्होंने नहीं देखी आप लोग टेंशन मत लीजिए, मैं ये टर्म यहाँ पर एक्सप्लेन करने वाला हूँ अच्छे से। तो आगे का पढ़ते हैं क्या है। It represent images by focusing on lower frequency components which makes it well suited for compression task while maintaining good visual quality, means अच्छा क्वालिटी। हिंदी में समझाएं तो ये कह रहा है कि लोअर फ्रीक्वेंसी वाले कंपोनेंट्स पे हम लोग discrete cosine transform use करते हैं ताकि कंप्रेशन लेवल भी ज़्यादा मिले और हम लोग को विजुअल क्वालिटी भी घटे ना, मतलब देखने में भी अच्छा लगे और कंप्रेशन भी अचीव हो जाए, एक तीर दो निशाने। तब इसको समझते हैं, लोअर फ्रीक्वेंसी कंपोनेंट्स आखिर होते हैं क्या है। लोअर फ्रीक्वेंसी कंपोनेंट्स मतलब एरियाज ऑफ स्मॉल चेंज, मतलब कि जहाँ पर अचानक से चेंज नहीं आ रहा है कलर में। जैसे कि मैं अगर आप लोग को एक एग्जांपल दूँ तो आप एग्जांपल रियल लाइफ कंसिडर कर सकते हैं, रेनबो। रेनबो तो आप सभी जानते होंगे, रेनबो में रेनबो के सात कलर के रेनबो मीन सेवन कलर्स होते हैं एक रेनबो में। तो रेनबो से कैसे है, अब मान लीजिए आप इमेजिन कीजिए, आपको इमेजिनेशन करना है यहाँ पर, रेनबो है आसमान में। अब जब आप लोग ये रेनबो है मान लीजिए, ठीक है, आप लोग जब आसमान में रेनबो देखते हैं तब क्या आप लोग को लगता है कि आसमान से अलग हो गया है, या लगता है कि आसमान में ही मिक्स है एक रेनबो कलर? आप लोग को आंख में तो चुभता नहीं है, वहाँ पर शार्प एजेस तो नहीं होते रेनबो की। तो यही होता है लो फ्रीक्वेंसी कंपोनेंट। वहीं अगर कुछ होता, मान लीजिए आप आस, खुला आसमान में देख रहे हैं और अचानक से घर आ जाए, तो घर में जो है आप लोग का अचानक आंख में चुभेगा कि ये हाई फ्रीक्वेंसी वाला कंपोनेंट है, मीन्स इसमें शार्प एजेस है, एब्रप्ट चेंजेस है। इसको मैं अगर और अच्छे से समझाऊं तो लोअर फ्रीक्वेंसी कंपोनेंट क्या करता है, it represent smooth transition. मतलब स्मूथ ट्रांजिशन मतलब तो आप लोग को पता ही होगा कि एक से दूसरे में कन्वर्ट करना। तो यहाँ पर भी रेनबो में हम लोग एक कलर से दूसरे कलर में ट्रांजिट कर रहे हैं, सेवन कलर्स में, तो यहाँ से इसमें आ रहे हैं, लेकिन ये आप लोग को आंख में तो चुभता नहीं है, तो इसी को कहते हैं लो फ्रीक्वेंसी कंपोनेंट। और इस, अगर हाई फ्रीक्वेंसी कंपोनेंट को मैं इमेजिन करूँ तो यहीं पर है हाई फ्रीक्वेंसी कंपोनेंट। देखिए यहाँ ब्लू है, यहाँ पिंक है, आंख में चुभ रहा है, ये है हाई फ्रीक्वेंसी कंपोनेंट। और एक मैं एग्जांपल देता हूँ, देखिए ये है लाइट ब्लू कलर, दिख रहा है जी, ये लाइट ब्लू कलर है, स्केच से किया है मैंने। फिर मैं यहाँ पर पेन से कर रहा हूँ, ठीक है, थोड़ा सा कलर, और फिर मैं करता हूँ डार्क स्केच से। यहाँ पर देखिए, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर है चेंजेस, कलर में चेंजेस है, लेकिन आप लोग को आंख में नहीं लग रहा है। लेकिन यहीं पर मैं अगर ऐसा दे दूँ, ये देखिए ये पिंक है और ये ब्लू है, तो ये है high frequency component, high frequency, और ये है लो फ्रीक्वेंसी। इसका डेफिनेशन टर्म्स आप लोग को क्या है वो नोट्स में प्रोवाइड हो जाएगा, तो नोट्स को एक्सेस करना मत भूलिएगा, नोट्स बिल्कुल फ्री है। तो ये है लो फ्रीक्वेंसी, ये है हाई फ्रीक्वेंसी। मैं एक बार डेफिनेशन ऐसे बोल देता हूँ समझने के लिए कि it represents smooth transition from one colour to another without rapid changes और फाइन डिटेल्स। यहाँ डिटेल फाइन्स नहीं है, लेकिन यहाँ पर फाइन डिटेल देखिए पिंक से ब्लू में कन्वर्ट हो गया, तो ये हो गया। तो हम लोग DCT इस टाइप के एरियाज में लगाते हैं जहाँ पर ट्रांजिशन बहुत ही स्मूथ हो रहा है, जहाँ पर ओवरऑल स्ट्रक्चर की बात कर रहे हैं। यहाँ पर देखिए ओवरऑल स्ट्रक्चर की बात कर रहे हैं। अगर आप मान लीजिए इस स्ट्रक्चर पे आप DCT लगा रहे हैं तो वो आंख में चुभेगा, क्योंकि यह इसको आप कंप्रेस करेंगे तो ये हो सकता है कोई और कलर में कन्वर्ट हो जाए, लेकिन इसको जब आप कंप्रेस करेंगे तो ये कहीं ना कहीं इसी कलर में ही, मान लीजिए कंप्रेस होकर एक सिंगल कलर में कन्वर्ट होता है, ठीक है, और ये भी कंप्रेस होकर सिंगल कलर में कन्वर्ट होता है। तो ये जब कंप्रेस किए तो ये पिंक हो गया, लेकिन इस ब्लू को जब कन्वर्ट किए तो ये ब्लू ही रहा। तो ये ज़्यादा देखने में अच्छा है या ये ज़्यादा देखने में अच्छा है? ऑब्वियसली ये वाला अच्छा है। तो इसीलिए हम लोग DCT use करते हैं ताकि इससे कंप्रेशन भी हाई होता है और हम लोग को विजुअल क्वालिटी भी बहुत अच्छा मिलता है। तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोग को बहुत अच्छे से मैंने ये टर्म एक्सप्लेन किया है। आप लोग को इसके बाद मुझे नहीं लगता कि आप लोग को कहीं भी दिक्कत आनी चाहिए। इसके बाद क्या, क्या कहते हैं कि जब हम लोग, हम लोग इस टाइप के आइटम्स पे, मीन्स इस टाइप के कंपोनेंट्स पे DCT लगाते हैं जहाँ पर एजेस शार्प नहीं है हमारे पास, ठीक है। और एक पॉइंट अगर आप कंसिडर करते हैं कि लोअर फ्रीक्वेंसी क्या करता है, ओवरऑल स्ट्रक्चर को कैप्चर करता है, ओवरऑल स्ट्रक्चर या ओवरऑल कलर और broad patterns, broad patterns in the image, in the image, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आप लोग को ये दोनों टर्म्स अच्छे से समझ में आ गई होगी। अब जो हमारा, अब आप रीडिंग कीजिए, आप देखिए क्या लिखा हुआ है, it represent images by focusing on lower frequency components which makes it well suited for compression task while maintaining good visual quality. Visual भी अच्छा है और ये भी अच्छा है। तो ये था टोटल discrete cosine transform. अब जो हमारा है ये था वन डी सिग्नल के लिए। अब टू डी DCT क्या है, ये फॉर्मूला है। फॉर्मूला मुझे नहीं लगता कि एक्सप्लेन करने की ज़रूरत है और एक्सप्लेनेशन फॉर्मूला में होता भी नहीं है, तो आप लोग को ये फॉर्मूला रटना ही होगा। एक ही नियम है फॉर्मूला का कि आपको रटना पड़ेगा। हाँ, अगर आपसे रटाई नहीं हो रहा है, अगर आप रट नहीं पा रहे हैं तो आप एग्जाम में चुटका बना के ले जाइए, आप पे डिपेंड करता है कि आप कैसे लिखते हैं। लेकिन इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको छोड़िएगा नहीं, हाथ में लिखिए, कहीं भी लिखिए, लेकिन ये याद कीजिए क्योंकि ये इस डिस्क्रीट फोरियर, discrete कोसाइन या फोरियर से एक क्वेश्चन आएगा ही आएगा।
और अगर नहीं आता है तो शॉर्ट्स नोट्स पे भी आ सकता है, ठीक है। और कभी-कभी आप लोग इस टर्म्स को ना नज़रअंदाज मत कीजिएगा, स्पेशियल डोमेन, फ्रीक्वेंसी डोमेन। क्यों मैं बता देता हूँ कि ये आप लोग को अगर आप लोग के एग्जाम में अगर एमसीक्यू टाइप्स क्वेश्चन आते ही होंगे, अभी तो बहुत जनरल हो गया है, एमसीक्यू टाइप्स क्वेश्चन आते होंगे, तो कभी-कभी क्या होता है एग्जामिनर एमसीक्यू क्वेश्चन ना देके टू मार्क्स के डिफाइन द टर्म देते हैं, बोल देंगे डिफाइन स्पेशियल डोमेन या फिर डिफाइन फ्रीक्वेंसी डोमेन या फिर difference between spatial and frequency domain या फिर what do you mean by lower frequency component, higher frequency component. तो मुझे नहीं लगता कि मेरी वीडियोस देखने के बाद आप लोग को इन टर्म्स में कहीं भी दिक्कत आ रही होगी। इन टर्म को मैंने यहाँ स्पेशियल डोमेन और फ्रीक्वेंसी डोमेन को यहाँ एक्सप्लेन नहीं किया क्योंकि उसको मैंने बहुत ही अच्छे से और सिंपल लैंग्वेज में इसी तरह के एग्जाम्पल देके मैंने पिछले वीडियोज़ में एक्सप्लेन किए हैं। मैं फिर से कह रहा हूँ कि इसकी लिंक आपको playlist की लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और जो नोट्स है फ्री में वो भी आप लोग को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, बोथ मेरे हैंड रिटन भी मिल जाएगी और टाइप्ड नोट्स भी मिल जाएगी पीडीएफ में। अब जो मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में कहा कि मैं आप लोग को एक स्पेशल पॉइंट देने वाला हूँ जो आप लोग को एग्जाम में काम आने वाली है, तो वो है कि DCT जो है ये सपोर्ट करता है लॉस लेस, क्या लॉसलेस ट्रांसफॉर्मेशन। हमारी जो कोई भी कंप्रेशन जब हम लोग करते हैं तो वो दो टाइप्स की होती है, लॉसलेस और लॉसी। लॉसलेस मतलब क्या कि जब आप लोग इसको कंप्रेस कर रहे हैं तो इसकी एट्रीब्यूट्स खोएगी नहीं, अगर हम लोग इसको वापस मीन्स डिकम्प्रेस करें तो ओरिजिनल इमेज हम लोग को मिलेगा। लॉसलेस का एक मेन फीचर यही है कि अगर हम लोग कोई इमेज को कंप्रेस कर रहे हैं, कंप्रेस, तो वो एक अलग इमेज में कन्वर्ट हो रही है, लेकिन जब हम लोग इसको अगर वापस डिकम्प्रेस करेंगे तो हम लोग को अपना ओरिजिनल इमेज ही मिलेगा रिटर्न, कोई भी उसमें एक ज़रा सी भी चेंजेस नहीं आएगी। अगर ये इमेज था एक किसी भी मीन्स कुछ भी मान लीजिए कोई भी इमेज था जिसका साइज़ था टू ज़ीरो फोर ज़ीरो, तो इसको ट्रांसफॉर्म करके मैंने थाउजेंड का कर दिया, लेकिन जब डिकम्प्रेस करूंगा तो ये वापस टू ज़ीरो फोर ज़ीरो ही होगा, ना टू ज़ीरो थ्री नाइन होगा और ना ही टू ज़ीरो फोर वन होगा। ये होता है इसका फ़ायदा लॉसलेस ट्रांसफॉर्मेशन का। तो DCT जो है वो लॉसलेस ट्रांसफॉर्मेशन है, आप लोग ये पॉइंट एक्सप्लेन कर सकते हैं, मैं नोट्स में डाल दूंगा इसका डेफिनेशन भी, तो आप लोग वहाँ से एक्सेस कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि बहुत ही सिंपल तरीके से और जनरल लाइफ एग्जाम्पल से मैंने आप लोग को ये टॉपिक समझाया है। उम्मीद करता हूँ आप लोग को वीडियो पसंद आएगा। अगर पसंद आ रहा है तो Like करें और कमेंट करके मुझे बताएं कि अगर मुझसे कुछ चूक हो रही है, अगर मैंने वीडियो में कहीं कुछ गलत बोल दिया हो तो प्लीज़ कमेंट आउट कीजिएगा, और पसंद आ रहा होगा तो उस पर भी कमेंट कीजिएगा। दोस्तों बस ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए। Thank you. मिलते हैं अगले टॉपिक पे जिसका नाम है एस वी डी, वो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, वीडियो मिस ना करें। Thank you, bye bye.